Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, इस वीडियो में मैं एथलेटिक ट्रैक इवेंट्स से वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में 100% हर बार पूछे जाते हैं, जैसे कि खिलाड़ी के जूते में कितने किल होते हैं, बाधा दौड़, मैराथन दौड़ एंड क्या-क्या रूल्स होते हैं, तो सभी क्वेश्चंस को आप ध्यान से देखिएगा एंड स्किप मत कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, I A A F track and field के वर्ल्ड रिकॉर्ड को प्रत्येक वर्ष कब संपादित करता है? तो यह 1 जनवरी को संपादित करता है। जैसे कि दोस्तों आई ए ए एफ का फुल फॉर्म होता है international association of athletic federation, यानी कि विश्व athletics संघ, जिसकी स्थापना 1912 में हुआ था। इसका मुख्यालय 1912 में स्टॉकहोम स्वीडन था, बट उन्नीस सौ तिरानवे में मोनाको देश में स्थानांतरित कर दिया गया, यानी अब इसका मुख्यालय मोनाको है। एंड इसके वर्तमान अध्यक्ष सेबेस्टियन कोए ब्रिटेन के हैं। लेकिन दोस्तों वर्तमान में दिसंबर 2019 में आई ए ए एफ का नाम बदलकर वर्ल्ड एथलेटिक रख दिया गया है, डब्ल्यू ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई ए ए एफ द्वारा रिकॉर्ड के लिए एकल स्पर्धा में कम से कम कितने खिलाड़ी होने चाहिए? तो 3 खिलाड़ी होने चाहिए आई ए ए एफ द्वारा रिकॉर्ड के लिए एकल स्पर्धा में। एकल स्पर्धा बोल रहा है यहाँ पे 3 खिलाड़ी होने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आई ए ए एफ द्वारा रिकॉर्ड के लिए टीम स्पर्धा में कम से कम कितनी टीमें होनी चाहिए? तो यहाँ पे टीम स्पर्धा पूछा है, तो कितना होना चाहिए? 2। ठीक है, अगर एकल स्पर्धा में कम से कम कितने खिलाड़ी होने चाहिए रिकॉर्ड के लिए आई ए एफ में तो 3, और टीम स्पर्धा के लिए तो 2 टीम। ठीक है, नेक्स्ट है, यदि किसी खिलाड़ी को प्रोटेस्ट करना है तो परिणाम की घोषणा के कितने समय के पश्चात प्रोटेस्ट किया जा सकता है? तो यह 30 मिनट के पश्चात। ठीक है, नेक्स्ट है, 100 मीटर की पहली हिट होने के बाद राउंड में दूसरी या फाइनल कितने समय के पश्चात होगी? तो यह 45 मिनट के पश्चात होगी।
नेक्स्ट है 400 मीटर से 800 मीटर की दौड़ की पहली हिट होने के बाद राउंड में दूसरी हिट या फाइनल कितने समय पश्चात होगी? तो यह 90 मिनट के बाद होगा। सौ दो सौ पूछेगा तो पैंतालीस मिनट, आठ सौ, चार सौ, आठ सौ मीटर दौड़ तो नब्बे मिनट। नेक्स्ट है ऊंची कूद, लंबी कूद, तिहरी कूद, Shot put, डिस्कस हैमर तथा जेवलिन के खिलाड़ियों के नामों की घोषणा होने के पश्चात कितने समय में उन्हें संबंधित क्षेत्र पर अटेम्प्ट लेना पड़ता है? तो दोस्तों एक मिनट, कितने समय में वो दौड़ेगा और तुरंत अटेम्प्ट लेगा? एक मिनट के अंदर, Pole Vault को छोड़कर और सभी jumping and throwing event में। नेक्स्ट है दोस्तों, Pole Vault की स्पर्धा में खिलाड़ियों के नामों की घोषणा के पश्चात कितने समय में संबंधित क्षेत्र पर अटेम्प्ट लेना पड़ता है? तो डेढ़ मिनट में, ठीक है। और सभी में एक मिनट में अटेम्प्ट लेना पड़ता है और Pole Vault यानी बांस कूद में डेढ़ मिनट, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, अगर ऊंची कूद और Pole Vault के अंतिम पड़ाव पर दो या तीन खिलाड़ी रह जाएं तो उनके नाम की घोषणा के कितने समय अंतराल के पश्चात उन्हें संबंधित क्षेत्र पर अटेम्प्ट लेना पड़ता है? तो उसको ऊंची कूद में दो मिनट और Pole Vault के लिए तीन मिनट पश्चात अटेम्प्ट लेना पड़ता है, अंतिम पड़ाव पर दो या तीन खिलाड़ी रह जाए तब। नेक्स्ट है, ऊंची कूद व बांस कूद के लिए सिर्फ एक खिलाड़ी रह जाए तो उसके नाम की घोषणा के कितने समय अंतराल के पश्चात उसे संबंधित क्षेत्र पर अटेम्प्ट लेना पड़ता है? तो ऊंची कूद के लिए पांच मिनट और बांस कूद के लिए छह मिनट, जब एक खिलाड़ी रह जाए तब। नेक्स्ट है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कि track and field के खिलाड़ी के जूते में ज्यादा से ज्यादा कितने स्पाइक यानी कि कील होते हैं? तो उस जूते में कम से कम ग्यारह कील होते हैं। ज्यादा से ज्यादा कितने कील होते हैं? ग्यारह। नेक्स्ट है, सिंथेटिक ट्रैक पर ऊंची कूद व जेवलिन को छोड़कर अन्य स्पर्धा के लिए जूतों की में स्पाइक यानी कील ज्यादा से ज्यादा कितनी लंबी हो सकती है? यानी ऊंची कूद और जेवलिन जेवलिन थ्रो को छोड़कर सभी में उसकी ज्यादा से ज्यादा लंबाई जो होती है वह नौ एम एम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंथेटिक ट्रैक पर ऊंची कूद व जेवलिन दोनों के लिए जूतों में स्पाइक्स यानी कील ज्यादा से ज्यादा कितने लंबे होते हैं? तो कितने होते हैं? बारह एम एम, ठीक है। सिंथेटिक ट्रैक पर ऊंची कूद जेवलिन थ्रो में बारह बारह एम एम जूता का कील लंबा होता है और उसके अलावा सब में नौ एम एम। नेक्स्ट है, नॉन सिंथेटिक ट्रैक पर सभी स्पर्धाओं के लिए जूतों के स्पाइक्स यानी कील कितने लंबे हो सकते हैं? तो यह नॉन सिंथेटिक ट्रैक पर पच्चीस एम एम हो सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर के किस अंग के फिनिश लाइन को पार करने पर ही दौड़ खत्म मानी जाती है? तो टोर्सो के पार करने पर ही दौड़ समाप्त मानी जाती है। टोर्सो यानी कमर से लेकर कंधे तक का भाग, ठीक है, उसमें हमारे इसी को हम टोर्सो बोला जाता है। दोस्तों जैसा कि दौड़ समाप्त करने की तीन विधियां हैं, run throw, lunge throw, shoulder shrug. Run throw में वेगपूर्ण समाप्ति किया जाता है, यानी फिनिश लाइन को सीधे पार कर दिया जाता है। एंड लंज थ्रो में सीने द्वारा समाप्ति होता है एंड शोल्डर श्रग में कंधे द्वारा समाप्ति होता है, ठीक है। और लंज थ्रो को ड्रॉप फिनिश टेक्निक और लंज बोला जाता है। तो इन तीनों दौड़ों में समाप्ति तभी माना जाएगा जब टोर्सो फिनिश लाइन को पार कर जाएगा, यानी कि हमारे कमर से कंधे तक का भाग फिनिश लाइन को पार करेगा, तभी दौड़ों को हम समाप्त समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अगर टाइम कीपर की मुख्य तीन घड़ियों में से दो घड़ियों का समय तीसरी घड़ी से मेल न खाता हो तो कौन सा समय लिया जाता है? तो इसमें दो घड़ियों का समय लिया जाता है। नेक्स्ट है, अगर तीन मुख्य टाइम कीपर की घड़ियां अलग-अलग समय बता रही हो तो कौन सा समय लिया जाता है जाएगा? तो दोस्तों सबसे बीच वाली घड़ी का समय इसमें लिया जाएगा। नेक्स्ट है, तीन मुख्य घड़ियों में से एक घड़ी बंद हो जाए और अन्य दो घड़ियों के समय में अंतर हो तो कौन सा समय लिया जाएगा? तो जिसका समय ज्यादा होगा उसका लिया जाएगा। नेक्स्ट है, पुरुषों के लिए कौन सी बाधा दौड़ होती है? तो दोस्तों पुरुषों के लिए 110 मीटर व 400 मीटर बाधा दौड़ होती है और महिलाओं के लिए 100 मीटर व 400 मीटर बाधा दौड़ होता है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, पुरुषों के लिए पूछा है 110 मीटर व 400 मीटर। नेक्स्ट है दोस्तों, पुरुषों की 110 मीटर व 400 मीटर बाधा दौड़ में बाधाओं की संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों सभी बाधा दौड़ों में बाधाओं की संख्या 10 होती है। नेक्स्ट है, 110 मीटर बाधा दौड़ में बाधाओं की ऊंचाई कितनी होती है? तो 110 मीटर बाधा दौड़ में बाधा की ऊंचाई one point six three six seven, one point zero six seven metre होती है।
वहीं पे 100 मीटर का पूछेगा तो 0.84 मीटर एंड 400 मीटर पुरुष के लिए 0.914 मीटर एंड 400 मीटर महिला के लिए 0.762 मीटर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों 110 मीटर बाधा दौड़ को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसको हाई हर्डल के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है 110 मीटर बाधा दौड़ में पहली बाधा स्टार्ट लाइन से कितनी दूर पर रखा जाता है? तो पहली बाधा स्टार्ट लाइन से 110 मीटर बाधा दौड़ में तेरह दशमलव सात दो मीटर की दूरी पर रखा जाता है एंड 100 मीटर में तेरह मीटर की दूरी पर रखा जाता है। 400 मीटर पुरुष के लिए 45 मीटर की दूरी पर रखा जाता है और महिला के लिए भी 400 मीटर में 45 मीटर की दूरी पर प्रथम बाधा रखा जाता है स्टार्ट लाइन से। नेक्स्ट है 110 मीटर बाधा दौड़ में अंतिम या दसवीं बाधा फिनिश लाइन से कितनी दूर पर रखी जाती है? तो 110 मीटर में अंतिम बाधा फिनिश लाइन से चौदह दशमलव जीरो दो मीटर की दूरी पर रखी जाती है। वहीं पे 100 मीटर पूछेगा, पूछेगा तो दस दशमलव पाँच जीरो मीटर पर एंड 400 मीटर महिला पुरुष के लिए पूछेगा अंतिम बाधा फिनिश लाइन से कितनी दूरी पर, तो 40 से मीटर। ठीक है, नेक्स्ट है 110 मीटर बाधा दौड़ में बाधाओं की आपस में कितनी दूरी होती है? तो बाधाओं की आपस में दूरी 110 मीटर में 9.14 मीटर होता है। वहीं पे 100 मीटर में पूछेगा बाधाओं की आपस में दूरी तो 8.50 मीटर हो जाएगा एंड 400 मीटर पुरुष और महिला में पूछेगा बाधाओं के आपस में दूरी तो 35-35 मीटर हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों मैराथन दौड़ में मैराथन से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों मैराथन दौड़ में मैराथन से तात्पर्य यूनान में एक जगह का नाम है। क्या है? यूनान में एक जगह का नाम है। जैसे कि दोस्तों मैराथन दौड़ के बारे में मैं डिटेल में बताई हूँ आप सबको, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैराथन दौड़ किसकी याद में आयोजित की जाती है? तो यह फिलिपिडीज के याद में आयोजित की जाती है। दोस्तों हुआ क्या था कि जो मैराथन है यूनान में एक जगह का नाम है, इसमें स्पार्टा और एथेंस में युद्ध छिड़ गया था और दोनों में युद्ध होने के बाद जो फिलिपिडीज है वह जीत जीतने की खुशी को उन सबको स्पार्टा वालों को बताना चाहता था जो मैराथन की पहाड़ी पर इंतजार कर रहे थे। तो वहां से वहां तक की दूरी कम से कम 42 किलोमीटर तक था। तो वहां पे समाचार देते ही वह गिर करके उसके प्राण निकल गए। उसी के याद में, जिसका नाम फिलिपिडीज था, मैराथन दौड़ आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मैराथन दौड़ की दूरी कितनी होती है? जैसा कि आप सबको पता है बयालीस दशमलव एक नौ पांच किलोमीटर यानी छब्बीस मील तीन सौ पचासी गज होता है। नेक्स्ट दोस्तों किस ओलंपिक में प्रथम बार मैराथन की दौड़ बयालीस दशमलव एक नौ पांच किलोमीटर की आयोजित की गई? तो यह आयोजित किया गया 1908 लंदन ओलंपिक में। नेक्स्ट दोस्तों, मैराथन की दूरी बयालीस दशमलव एक नौ पाँच किलोमीटर की का मानकीकरण किस ओलंपिक में किया गया? तो इसका, इसको मान्यता मिली 1924 पेरिस फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊंची कूद व बांस कूद में टाई पड़ जाए और टाई के पहले दो नियम के पश्चात भी टाई बने रहे तो निर्णय किस आधार पर लिया जाएगा? तो दोस्तों पहली बार टाई होगा तो नेक्स्ट चांस दिया जाएगा, फिर टाई होगा तो क्या किया जाएगा? जो क्रॉस बार होता है उसको दो सेंटीमीटर ऊंची कूद के लिए और पांच सेंटीमीटर बांस कूद यानी कि Pole Vault के लिए ऊपर कर के ट्रायल दिए जाएंगे। तो ध्यान में रखिएगा, जब ऊंची कूद में क्रॉस बार को बढ़ाया जाता है तो दो सेंटीमीटर और बांस कूद के लिए पांच सेंटीमीटर। तो दोस्तों ये थे कुछ very important question athletic track event से रिलेटेड जो आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। कोई डाउट होगा तो मुझे कमेंट में जरूर बताइए, मैं डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। एंड दोस्तों बने रहिए इसी तरह मेरे चैनल पे नए नए वीडियोज पाने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।